नमस्कार, योजना अक्टूबर महीने का एडिशन आज हम देखेंगे जिसमें हम महिला सशक्तिकरण के बारे में बात करेंगे। अब जब इस विषय के बारे में हम बात करते हैं तो इस मैगज़ीन में जो सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक डिस्कस हुआ है वो है ट्रिपल तलाक पे, जो सैयदा हमीद द्वारा लिखा हुआ है। बहुत ही महत्वपूर्ण आर्टिकल है जो आपको ध्यान से करना है। आ, कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक्स जो हम इस लेक्चर में डिस्कस करेंगे वो यहाँ पर दिए हुए हैं। अब सबसे पहले हम बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स की जो इतने समय में हुए हैं। तो अगर हम शिक्षा के या साक्षरता के स्तर पर देखें तो 9 प्रतिशत से बढ़कर, जो कि आज़ादी के जस्ट बाद थी, आज हम बोलते हैं पैंसठ प्रतिशत साक्षरता है। सिमिलरली अगर हम लाइफ एक्सपेक्टेंसी की बात करें या जीवन यापन की बात करें तो वो इकतीस वर्ष माना जाता था, जो अब बढ़कर लगभग सत्तर वर्ष के आसपास हो गया है। इसी तरीके से हर पाँच में से एक जो है वो वुमेन एंटरप्रेन्योर है। तो बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट की हम बात करते हैं। इसी तरीके से बहुत सारी सरकार की स्कीम्स आई हैं, जैसे बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, आओ स्कूल चलें स्कूल चलें अभियान, मातृवंदन योजना, फिर आपकी आती है सुकन्या समृद्धि योजना जिसमें महिलाओं के कन्याओं के बैंक खाते खोले जाएंगे। जनधन योजना के तहत नियरली 16 करोड़ खाते खोले गए, जिसमें से लगभग ऐसा कहा जाता है कि महिलाओं के जो खाते थे वो 28 प्रतिशत से बढ़ के 40 प्रतिशत हो गए हैं पिछले तीन वर्षों में। बहुत सारे एंटरप्रेन्योरशिप को हम बढ़ावा देने की बात करते हैं। मुद्रा स्कीम इसमें इंपॉर्टेंट है। मुद्रा योजना के तहत हम छोटे लोन्स और छोटे फाइनेंसेस देने की बात करते हैं, बिना किसी कोलेटरल के भी फाइनेंसेस दिए जाएंगे। इसी तरीके से आ, जो आ, महिला और शिशु विकास मंत्रालय है उसके द्वारा बहुत सारे ट्रेनिंग प्रोग्राम करवाए जाएंगे। सेफ्टी के लिए उज्ज्वला स्कीम जिसमें हमने फ्री बीपीएल कनेक्शन की बात की, मोबाइल फ़ोन पे पैनिक बटन्स की बात की, वुमेन हेल्पलाइन 181 की बात की है, हमने निर्भय फंड की बात की है। तो ये इस कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें हैं। इसी तरीके से कंटिन्यूअम ऑफ केयर की बात की जाती है जो स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा चालू किया गया है, जिसमें एक बहुत ही विविड रेंज देखी जाएगी डेवलपमेंट की और प्रमोशन की। मातृ सुरक्षित अभियान हमने देखा जिसमें हमने एंटीनेटल केयर की बात की। इसी तरीके से लक्ष्य प्रोग्राम शुरू हुआ है जो कि एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट प्रोग्राम है। ऐसा माना जाता है कि बच्चे के प्रथम जो हज़ार दिवस हैं वो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। पिचासी प्रतिशत जो दिमागी डेवलपमेंट है वो उस समय पे होता है या दिमागी विकास उस समय पे होता है। तो अच्छा न्यूट्रिशन, अच्छी डाइट बहुत इंपॉर्टेंट है। नेशनल न्यूट्रिशन मिशन के तहत इसमें डेवलपमेंट की हमने बात की है। अच्छे अच्छे सप्लीमेंट देने के लिए हमने weekly iron folic acid supplementation की बात की है। इसी तरीके से बहुत सारे इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम्स की हमने बात की है। टेटनस एलिमिनेशन जो था जिसको हमने एम एन टी ई कहा था, maternal and neonatal tetanus elimination, जो कि दिसंबर 2015 का टारगेट था, वो हमने पहले करके अप्रैल 2015 में पूरा किया।
एमएमआर में लगभग 37 पॉइंट्स की गिरावट पाई गई है। लाइव बर्थ्स जो है उसमें रिकॉर्ड बढ़ोतरी पाई गई है। तो ये बहुत सारे डेवलपमेंट्स इस समय पे हमने देखे हैं जो किए गए हैं। फाइनेंशियल सिक्योरिटी या वित्तीय सुरक्षा की अगर हम बात करें तो उसमें नाबार्ड के द्वारा रीजनल रूरल बैंक्स और छोटे बैंक्स द्वारा लोन और कोलैबोरेशन जो सेल्फ हेल्प ग्रुप्स को है उनको दिया जाने की बात की गई है। महिला उद्यम नीति निधि और महिला विकास निधि दो इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट प्रोग्राम्स हैं जो चालू किए गए हैं। इसी तरीके से startup India, stand up India programmes लाए गए हैं जिनके बारे में हमने अलग से चर्चा की है। स्टेप प्रोग्राम लाया गया है जो ministry of women and child development द्वारा लाया गया है। अब इसमें कई बार ये सवाल आते हैं कि कौन सा प्रोग्राम कौन सी मिनिस्ट्री के द्वारा लाया गया है, तो वो भी जानना और समझना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। इसी तरीके से science for equity empowerment and development जिसको सीड नाम दिया गया है, और आपका ट्रीट प्रोग्राम जिसको हमने trade related entrepreneurship assistance programme कहा है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट प्रोग्राम्स हमने चालू किए हैं। जो women entrepreneur platform WEP की स्थापना की गई है उसके तीन पिलर्स माने गए हैं, इच्छा शक्ति, ज्ञान शक्ति और कर्म शक्ति। इसी तरीके से मुद्रा स्कीम जो हमने बात की उसमें तीन एलिमेंट्स हैं, शिशु, किशोर और तरुण। शिशु में पचास हज़ार तक का लोन दिया जाएगा, तरुण में पचास हज़ार से पाँच लाख तक का और सॉरी किशोर में पाँच पचास हज़ार से पाँच लाख तक का और तरुण में दस लाख तक का लोन दिया जाएगा। बहुत सारे फाइनेंशियल डेवलपमेंट्स की हमने बात की है। फाइनेंशियल इंक्लूजन फंड और फाइनेंशियल इंक्लूजन टेक्नोलॉजी फंड हमने शुरू किया है। लिटरेसी प्रोग्राम्स या साक्षरता प्रोग्राम शुरू किए गए हैं। आंगनवाड़ी के जो वर्कर्स हैं, हम भारत में कहते हैं लगभग एक मिलियन आंगनवाड़ी सेंटर्स हैं, तो उनके जितने भी वर्कर्स हैं उनको बैंकिंग करस्पॉन्डेंट्स की तरह रखा गया है, जो व्यक्तियों को वित्तीय साक्षरता देने में मदद करेंगे और उनके बैंक खाते खुलवाने में मदद करेंगे। माइनॉरिटी महिलाओं के लिए बहुत सारे डेवलपमेंट की बात की गई है। सैयदा हमीद के इस आर्टिकल में बहुत ही मुख्य फोकस दिया गया है। मुख्यतः वो एक पद्मश्री अवार्डी हैं और उन वो पहले प्लानिंग कमीशन की मेंबर रही हैं, मौलाना आज़ाद नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी की चांसलर रही हैं और उन्होंने काफ़ी सारा डेवलपमेंट किया है आ, महिलाओं के क्षेत्र में, मुस्लिम महिलाओं के क्षेत्र में। उन्होंने मुख्यतः ये बात कही थी कि कुरान में ऐसा कहीं भी नहीं लिखा हुआ है कि हम कास्ट के बेसिस पर डिस्क्रिमिनेशन करें, फिर भी हम मुस्लिम्स में ओबीसी के रिजर्वेशन की बात करते हैं। इसी तरीके से डाउरी के बारे में सख्त मना किया गया है, जो कि धीरे धीरे प्रथा आ गई है। तो इसी तरीके से जब महिलाओं को और पुरुषों को एक समान स्तर देने की बात करते हैं तो ट्रिपल तलाक के इशू पर काफ़ी ज़्यादा विवाद उठा था। शाह बानो और इमरान खान का जो केस था ग्वालियर का, वो एक बेसिस बना जिसके बेसिस पर ये इशू और ये डिबेट शुरू हुई। उसके बाद मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड क्या किस तरीके से इन्फ्लुएंस रहा और किस तरीके से उसमें डेवलपमेंट्स आने और चेंजेस आने की बात शुरू हुई। इन्होंने शुरुआती तौर पे सैयदा हमीद ने सुगरा मेहदी और बेगम सैयद खुर्शीद जो कि ज़ाकिर हुसैन की पुत्री थी, उनके साथ एक मुस्लिम वुमेन फोरम की स्थापना की। My voice shall be heard करके उन्होंने एक रिपोर्ट लिखी, जिस रिपोर्ट के बेसिस पे बाद में सच्चर कमेटी आई, जो कि मुख्यतः माइनॉरिटी और सोशो इकोनॉमिक कम्युनिटीज़ को जजमेंट देने की बात पे फोकस करती थी। भारतीय मुस्लिम महिला आंदोलन की शुरुआत की गई। जो शाह बानो केस है उसके बारे में हमने ऑलरेडी बात की। तो ये कुछ प्रमुख डेवलपमेंट्स थे उस समय पर जो हुए थे। कुछ मुस्लिम महिलाएँ हैं जिन्होंने ब्रेक थ्रू डेवलपमेंट्स किए हैं, उनकी डिटेल्स हमने यहाँ पर रखी हैं। इसी तरीके से आदिवासी क्षेत्र में भी महिला विकास बहुत ही महत्वपूर्ण है। आदिवासी महिला साक्षरता या सशक्तिकरण योजना की अगर हम बात करें तो उसमें हम भारत में मानते हैं लगभग कुल जनसंख्या का 8.6 प्रतिशत जनसंख्या जो है वो आदिवासी हैं और उसमें से भी हम बोलते हैं जो पचहत्तर जो ट्राइब्स हैं वो पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स हैं जिन पे स्पेशल फोकस दिया गया है। कुछ कुल 705 शेड्यूल्ड ट्राइब्स हैं जिनको हमने डिमार्केट किया है। तो अच्छे स्कूल्स की हमने बात की, एकलव्य मॉडल रेजिडेंशियल स्कूल की हमने बात की। इसी तरीके से हमने आश्रम स्कूल्स की शुरुआत की बात की, प्री और पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप्स के तहत उनको बढ़ावा देने की बात की। आर्थिक विकास के लिए उनको कम दरों पर सिर्फ चार प्रतिशत की दर पर इंटरेस्ट चार प्रतिशत के ब्याज पर उनको फाइनेंशियल असिस्टेंस दी जाएगी। बहुत सारे फॉरेस्ट प्रोड्यूस बढ़ाने की बात की गई। इंक्लूसिव ग्रोथ की जब हमने बात की तो हमने देखा कि भारत में बहुत ही कम महिला साक्षरता या महिला वर्क पार्टिसिपेशन रेट पाई गई है। लुधियाना में मेल वर्क पार्टिसिपेशन रेट बहुत ज़्यादा है जबकि फीमेल की बहुत कम पाई गई है। इसी तरीके से कुछ राज्य हैं जहाँ पर थर्टी प्रतिशत जो रिजर्वेशन है वो महिलाओं को दिया गया है या आरक्षण महिलाओं के लिए किया गया है। पंचायत में वन थर्ड रिजर्वेशन महिलाओं के लिए किया गया है। बहुत सारे एक्ट्स लाए गए हैं एम्पावरमेंट के लिए। जो लीगल इश्यूज़ हैं उनको हमने यहाँ पर डिस्कस किया है। किस तरीके से मलीमत कमेटी आई थी जो जेंडर न्यूट्रल की बात करती थी पर बाद में वो भी सक्सेसफुल नहीं हो पाई। राइट टू प्रॉपर्टी में हमने चेंजेस बताए थे जिसमें अभी तक जो सिर्फ लड़के हैं वो अपनी पेरेंट्स की प्रॉपर्टी इनहेरिट कर सकते थे, वो कॉन्सेप्ट बदल कर लड़कियाँ और डॉटर इन लॉज पे भी आ गया है। इसी तरीके से पारसी लॉज में ऐसा कहा गया है कि अगर पारसी पुरुष अपने धर्म के बाहर शादी करते हैं तो वो अपना धर्म को बनाए रख सकते हैं, पर महिलाएँ ऐसा नहीं कर सकती हैं। तो आपका गो, गो, गोलरुख गुप्ता जो केस लड़ा गया था वो भी इसी बारे में था। एक इंपॉर्टेंट केस आया था उस समय। आपके यूनिफॉर्म सिविल कोड या कॉमन सिविल कोड की अगर हम बात करें तो इसमें आर्टिकल 44 के तहत हम इसके प्रोविजंस को डिस्कस करते हैं। बहुत सारी महिलाओं ने एशियन गेम्स में बहुत सारे पदक जीते हैं जिनकी डिटेल्स यहाँ पर हैं, आपको हैंडआउट्स में अवेलेबल रहेंगी। तो जो आपके दूसरे एग्ज़ाम्स होते हैं एसएससी के बैंक पीओ के लिए, उसकी दृष्टि से ये एक इंपॉर्टेंट स्टैटिस्टिक्स है जो पूछी जाती है। अगर महिला सशक्तिकरण की हम बात करें तो सशक्तिकरण सिर्फ आर्थिक या साक्षरता के रूप से नहीं हो सकता। ये एक बहुत ही व्यापक या विश व्यष्टि दृष्टिकोण है जो हमें समझना होगा। तो इसमें आर्थिक विकास की हमने बात की, छोटे क्रेडिट्स की हमने बात की, अच्छे स्वास्थ्य की हमने बात की, न्यूट्रिशन की सुविधाओं की बात की, अनीमिया से लड़ने की बात की है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हैं जो हम यहाँ पर बात करते हैं। इसी तरीके से एक national mission for empowerment of women scheme चालू किया गया है। स्त्री शक्ति एक एक घंटे का डीडी नेशनल का प्रोग्राम है जो लाया गया था। डीडी न्यूज़ पे तेजस्विनी करके प्रोग्राम आता है जिसके सौ से ज़्यादा एपिसोड हो चुके हैं। मैं भी कुछ कर सकती हूँ, लगभग 400 मिलियन लोग इस एपिसोड को देख चुके हैं। पचास राष्ट्रों में ये जा चुका है। और बहुत सारे सरकारी अभियान जिनके बारे में हमने ऑलरेडी चर्चा की थी और बहुत सारी चीज़ों पर सरकार ने कहा है कि अब जो क्राइम्स हैं उनके अगेंस्ट स्ट्रिक्ट एक्शंस लिए जाएंगे, तो स्ट्रिक्ट पेनल्टीज़ की बात की गई है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें थी जो हमने इस एपिसोड में डिस्कस की। आगे के अध्याय में हम कुरुक्षेत्र अक्टूबर का एडिशन लेके आएंगे, तो आप चैनल पे बने रहिए, जुड़े रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।